हाँ जी दोस्तों, क्या हाल चाल आप सभी के? मैं मनीष आप सभी के लिए लेके आ गए हूं आर्मी जीके के top 30 most important question. Topic हमारा रहेगा महत्वपूर्ण तिथियां, आंदोलन और युद्ध। सबसे पहले मेरे सभी फौजी भाइयों को जय हिंद, जय भारत। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे top 30 most important question. Agniveer भर्ती की क्लास नंबर एक रहेगी, जीके की क्लास नंबर एक आपकी रहेगी। आज हम डिस्कस करने वाले हैं top thirty most important question, महत्वपूर्ण तिथियां, आंदोलन और युद्ध। सबसे बड़ा क्वेश्चन आपके सामने है, जल्दी से इसका आंसर बताइए। और क्लासें आपकी शुरू हो गई हैं, मैंने आपको पहले बताया हुआ है 100% जिनका एग्जाम पेंडिंग है उनका एग्जाम होगा, कोर्ट केस चला हुआ है। नए स्टूडेंट को भर्ती की तैयारी शुरू कर देनी है, अपने फिजिकल और मेडिकल की तैयारी कर देनी है। एक जुलाई से आपकी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगी, बस आपको थोड़ा वेट करना है। आपको एक जुलाई नहीं सात जुलाई के बाद जो है अपनी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट करनी है, बस इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखना है। पहला क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन बोलता है, स्वामी महावीर जैन का जन्म कहां हुआ था? माफ कीजिए, जन्म हुआ था Swami Mahavir Jain was born in, तो इनका जन्म कब हुआ था? 400 बीसी में, 540 बीसी में, 440 बीसी में या फिर 520 बीसी में। स्वामी महावीर का जैन, स्वामी महावीर जैन का जन्म कब हुआ था? 540 बीसी में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट रहेगा। सारी डिटेल इसकी डिस्कस करेंगे, जब जैन धर्म पढ़ेंगे उसमें डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने है, महात्मा बुद्ध का जन्म कौन से वर्ष हुआ था? In which year was Mahatma Buddha born? Option आपके हैं 540, 560, 563 या फिर 570 बीसी में। जल्दी से बताइए महात्मा बुद्ध का जन्म जो है कब हुआ था? पांच बीसी में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों राइट रहेगा। और दोस्तों Army Boy यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और साथ में टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, डेली आपको पीडीएफ आपकी मिलती रहेगी। क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने है, सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था, did Alexander invade India? Option है 300 बीसी, 340 बीसी, 326 बीसी या फिर 330 बीसी। सिकंदर द्वारा भारत पर आक्रमण कब किया गया था? 326 बीसी में किया गया था और इसे किस युद्ध से नाम से जाने जाते हैं आगे डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, वितस्ता का युद्ध या फिर हाइडन स्पीच का युद्ध 326 बीसी किसके, किस नदी के तट पर हुआ था? हाइडन स्पीच का युद्ध किसके बीच हुआ था? अलेक्जेंडर और किसके बीच हुआ था? पोरस के बीच हुआ था, जिसे क्या कहते हैं? हाइडन स्पीच या फिर वितस्ता का युद्ध भी कहते हैं। और ये किस नदी के तट पर हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है। गंगा नदी, झेलम नदी, ब्रह्मपुत्र नदी या फिर सतलुज नदी। हाइडन स्पीच का युद्ध 326 बीसी में किस नदी के तट पर हुआ था? झेलम नदी के तट पर हुआ था। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों राइट रहेगा, झेलम नदी। क्वेश्चन नंबर पांच आपके सामने है, सिकंदर के सेनापति का नाम क्या था? What is the name of Alexander commander? Option आपके हैं मेगस्थनीज, अशोक, अरस्तु या फिर सेल्यूकस निकेटर। अशोक, माफ कीजिए, सिकंदर के सेनापति का नाम क्या था? क्या था? सेल्यूकस निकेटर था। ऑप्शन नंबर डी दोस्तों राइट रहेगा। और पूछ ले सिकंदर के गुरु कौन थे, तो अरस्तु जो थे किसके? सिकंदर के गुरु थे। क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने है, सिकंदर की मृत्यु 323 बीसी में कहां पर हुई थी? Where did Alexander death take place? Option आपके हैं अफगानिस्तान, बेबीलोन, मोहनजोदड़ो या इनमें से कोई नहीं। इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दिस. जल्दी से बताइए सिकंदर की मृत्यु जो है कहां पर हुई थी? बेबीलोन में हुई थी। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर सात आपके सामने है, चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा मौर्य वंश की स्थापना की गई थी। Chandragupta Maurya founded Maurya dynasty. तो मौर्य डायनेस्टी की स्थापना कब हुई थी? 322 बीसी में, 324 बीसी में, 310 बीसी में या इनमें से कोई नहीं। अब याद रखते हैं बहुत सारी बुक में कहां दिया हुआ है, 223 दिया हुआ है, बहुत सारी बुक में 222 दिया हुआ है, तो दोनों में कंफ्यूजन नहीं होना, एक आपसे पूछेगा तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर रहेगा। 322 में जो है चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना करी थी। मौर्य वंश का राजा अगला बिंदुसार, बिंदुसार के बाद अशोक, तो अशोक जो है किस सम, किस वंश से संबंधित था? मौर्य वंश से संबंधित था। क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने है, अशोक का अंतिम युद्ध कौन सा था? Which was the last battle of Ashoka? Option है battle of Mysore, war of Kalinga, battle of Tarain, battle of Panipat. तीनों के चारों के चारों युद्ध मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अशोक का अंतिम युद्ध कौन था? कलिंग का युद्ध। कलिंग का युद्ध किसका अंतिम युद्ध था? अशोक का अंतिम युद्ध था। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने है, कलिंग का युद्ध हुआ था। कलिंग का युद्ध कब हुआ था? The war of Kalinga took place. Option आपके हैं 360 बीसी, 361 बीसी, 365 बीसी या फिर 300 बीसी में। जल्दी से बताइए कलिंग का युद्ध कब हुआ था? कब हुआ था? 261 बीसी में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 10 आपके सामने है, विक्रम संवत की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? तो विक्रम संवत की शुरुआत कब हुई थी? 58 बीसी में हुई थी। और इसकी शुरुआत किसने करी थी? ऑप्शन है कनिष्क द्वारा, विक्रमादित्य द्वारा, अशोक द्वारा या फिर चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा। विक्रम संवत वाज स्टार्टेड बाय, तो विक्रम संवत की शुरुआत किसने करी थी? उज्जैन शासक विक्रमादित्य द्वारा करी गई थी। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 11 आपके सामने है, कनिष्क द्वारा शक संवत की शुरुआत की गई थी।
Kanishka Shaka Samvat was started by Kanishka. Option है 70 एडी, 78 एडी, 80 एडी या फिर 88 ईस्वी में। जल्दी से बताइए कनिष्क द्वारा शक संवत की शुरुआत कब करी गई थी? इसकी शुरुआत करी गई थी सेवेंटी एटी, 78 एडी में। कब? 78 ईस्वी में करी गई थी। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 12 है, चंद्रगुप्त, माफ कीजिए, गुप्त वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? Why हम was the Gupta dynasty founded? Option है कुमार गुप्त, समुद्रगुप्त, श्रीगुप्त या फिर इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए गुप्त वंश की स्थापना किसके द्वारा करी गई थी? श्रीगुप्त द्वारा करी गई थी। ऑप्शन नंबर सी श्रीगुप्त इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 13 आपके सामने है, चीनी यात्री फाहियान किसके समय भारत आया था? At what time did the Chinese traveller Fahien come to India? किसके काल में आया था? समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय या फिर श्रीगुप्त। जल्दी से बताइए चीनी यात्री फाहियान जो है कब आया था भारत? तीन सौ निन्यानवे एडी में आया था और किसके काल में आया था? चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में आया था। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 14 है, मुहम्मद बिन कासिम जो कि प्रथम अरब आक्रमण था या आक्रमणकारी था द्वारा भारत पर कब कब्जा या फिर आक्रमण करा गया था? तो क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है, भारत पर प्रथम अरब आक्रमण किसने करा था या फिर भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम अरब कौन था? तो प्रथम अरब कौन था? मुहम्मद बिन कासिम था। इसने भारत पर आक्रमण कब करा था? 712 एडी में करा था। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों राइट रहेगा, 712 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 15 आपके सामने है, चंदेलों द्वारा किसका निर्माण करवाया गया था? चंदेलों द्वारा किसका निर्माण करवाया गया था? खजुराहो के मंदिरों का, सोमनाथ मंदिर का, कोणार्क के सूर्य मंदिर का या इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए चंदेलों द्वारा किसका निर्माण करवाया गया था? खजुराहो मंदिरों का निर्माण करवाया गया था और खजुराहो मंदिरों का निर्माण जो है 950 से लेकर 1050 एडी में किया गया था। तो इसका भी ध्यान आपको रखना है। क्वेश्चन नंबर 16 आपके सामने है, मोहम्मद गजनवी द्वारा भारत पर प्रथम आक्रमण किया गया था। इन India was first attacked by Mohammad Ghaznavi. Option है एक हजार, एक हजार दो, एक हजार पच्चीस या फिर एक हजार सत्ताईस में। तो मोहम्मद गजनवी द्वारा जो है भारत पर प्रथम आक्रमण कर, कर कब करा गया था? 1000 एडी में करा गया था, यानी 1000 ईस्वी पूर्व किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 17 से पहले वीडियो को लाइक नहीं करा चलते ही दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 17 है, महमूद गजनवी द्वारा लूटा गया सोमनाथ मंदिर कहां पर स्थित है? Where is the Somnath temple located? यहां से कर लीजिएगा, माफ कीजिए, Somnath temple looted by Mohammad Ghaznavi located. यहां पर क्वेश्चन थोड़ा सा गलत है मेरे ख्याल से। सोमनाथ मंदिर located by Mohammad Ghazni लूट। ऑप्शन है राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश या फिर सिक्किम। तो सोमनाथ मंदिर जो है ये कब लूटा था? 1025 में आपका लूटा था, ठीक है। मोहम्मद, माफ कीजिए, महमूद गजनी द्वारा जो है सोमनाथ मंदिर को 1025 में लूटा गया था और ये कहां पर स्थित है? गुजरात में स्थित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 है, तेराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ? When did the first battle of Tarain take place? तो तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था 1190, 1199, 1191 या फिर 1995। तराइन का पहला युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे, किससे? मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच। क्वेश्चन नंबर 19 है, ग्यारह सौ बानवे में तराइन की द्वितीय युद्ध में मोहम्मद गोरी ने किसे हराया था? तो पहला युद्ध हुआ था तराइन का मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच। दूसरा भी युद्ध हुआ था मोहम्मद गोरी और किसके बीच? पृथ्वीराज चौहान के बीच। और दूसरे युद्ध में मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 20 आपके सामने है, कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा गुलाम वंश की स्थापना की गई थी। ऑप्शन है the slave dynasty was founded by Qutubuddin Aibak 1200, 1205, 1206 या फिर 1227। जल्दी से बताइए, कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा गुलाम वंश की स्थापना या फिर दिल्ली सल्तनत की स्थापना जो है कब करी गई थी? 1206 में करी गई थी। और ये किसका गुलाम था? मोहम्मद गोरी का गुलाम था, इसीलिए जो है इसे क्या कहा जाता है? गुलाम वंश कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 21 आपके सामने है, कुतुब मीनार की नींव किसने रखी थी? कुतुब मीनार की नींव जो है किसके द्वारा रखी गई थी? ऑप्शन है इल्तुतमिश, बलवंत, कुतुबुद्दीन ऐबक या फिर रजिया सुल्तान। अब यहां पर दो क्वेश्चन आपके मन के आते हैं। कुतुब मीनार जो है इसकी नींव किसके द्वारा रखी गई थी? इसकी नींव रखी गई थी कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा। और कुतुब मीनार का निर्माण पूरा किसने करवाया था? बलबन द्वारा करवाया गया था। तो यहाँ ऑप्शन रहेगा ऑप्शन नंबर सी, कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा कुतुब मीनार की नींव रखी गई थी। क्वेश्चन नंबर 22 आपके सामने है, भारत की प्रथम महिला शासिका कौन थी? Who was the first women ruler of India? Option है बानो बेगम, रजिया सुल्तान, रजिया खान या फिर रजिया बेगम। भारत की प्रथम महिला शासक कौन थी? रजिया सुल्ताना, ऑप्शन नंबर 20 का राइट रहेगा। और ये 1236 में, याद रखिए 1236 में ये जो है क्या बनी थी? भारत की पहली महिला शासक बनी थी। तो ये भी डेट आपकी पूछी जाती है। और ये किस वंश से संबंधित थी? ये गुलाम वंश से आपकी संबंधित थी। क्वेश्चन नंबर 23 आपके सामने है, रजिया सुल्तान को सत्ता से हटाया गया था। Razia Sultan was removed from power. Option है 1244, 1239, 1240 या फिर 1241 में। तो रजिया सुल्तान को सत्ता से हटाया गया था कब? 1240 में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 24 आपके सामने है, खिलजी वंश की स्थापना किसके द्वारा करी गई थी? खिलजी वंश की स्थापना किसके द्वारा करी गई थी? ऑप्शन है मोहम्मद खिलजी, जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी या फिर अमीर खुसरो द्वारा। By whom was the Khilji dynasty founded? तो खाइल, माफ कीजिए, खिलजी वंश की स्थापना जो है किसने करी थी? जलालुद्दीन खिलजी ने करी थी। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 25 आपके सामने है, मोरक्को यात्री इब्न बतूता किसके काल में भारत आया था? During whose time the Morocco traveller Ibn Battuta come to India? Option आपके हैं कुतुबुद्दीन ऐबक, बलबन या फिर जलालुद्दीन खिलजी या फिर मोहम्मद बिन तुगलक। जल्दी से बताइए मोरक्को यात्री इब्न बतूता किसके काल में भारत आया था? मोहम्मद बिन तुगलक के काल में आया था। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 26 आपके सामने है, लोदी वंश की स्थापना किसने करी थी? Who founded the Lodi dynasty? Option है इब्राहिम लोदी, सिकंदर लोदी, बहलोल लोदी या फिर जाकिर लोदी। जल्दी से बताइए लोदी वंश की स्थापना किसने करी थी? लोदी वंश की स्थापना किसने करी थी? बहलोल लोदी द्वारा जो है लोदी वंश की स्थापना करी थी। और लोदी वंश का अंतिम राजा या फिर अंतिम वंश कौन था? ये था आपका इब्राहिम लोदी, जो कि किसमें मारा गया था? पानीपत के दूसरे, माफ कीजिए, पहले युद्ध में मारा गया था। और दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से सभी दोस्त वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस आपके सामने है, सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक देव का जन्म कब हुआ था? When was the founder of Sikhism Guru Nanak Dev born? 470, चार सौ उनहत्तर, चार सौ अठासी या फिर 465 में। जल्दी से बताइए, सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक देव का जन्म कहाँ हुआ था? तलवट्टी पाकिस्तान में हुआ था, तलवट्टी पंजाब पाकिस्तान में हुआ था। और इनका जन्म कब हुआ था? चौदह सौ उनचास में हुआ, माफ करिए चौदह सौ उनसठ में हुआ था। ऑप्शन नंबर, माफ करिए चौदह सौ उनहत्तर में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 28 आपके सामने है, डैश गोवा पर पुर्तगालियों ने कब्जा करा था। पुर्तगालियों द्वारा जो है गोवा पर कब कब्जा करा गया था? ऑप्शन है बारह सौ में, माफ कीजिए पंद्रह सौ में, पंद्रह सौ एक में, पंद्रह सौ दस में या फिर पंद्रह सौ ग्यारह में। तो पुर्तगालियों द्वारा गोवा पर कब्जा कब करा गया था? पंद्रह सौ दस में करा गया था। क्वेश्चन नंबर उनतीस आपके सामने, पानीपत का पहला युद्ध लड़ा गया था। The battle of Panipat was fought in, तो पानीपत का पहला युद्ध कब लड़ा गया था? छब्बीस अप्रैल, माफ कीजिए 21 अप्रैल 1526, 21 मार्च 1526, 21 जून 1526 या फिर 21 जुलाई 1526 को। सभी को होता है 1526 को पानीपत का पहला युद्ध लड़ा गया था। कौन से दिन लड़ा गया था? तो 21 अप्रैल 1526 को पानीपत का पहला युद्ध लड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है, पानीपत के प्रथम युद्ध में किस वंश का अंत हुआ था? Which dynasty ended in the battle of the Panipat? Option है सैयद वंश, लोधी वंश, मौर्य वंश या फिर तुगलक वंश। पानीपत के युद्ध में किस वंश की समाप्ति हो गई थी? तो लोधी वंश की समाप्ति हो गई थी। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों राइट रहेगा। और पानीपत का पहला युद्ध हुआ था बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में, जिसमें इब्राहिम लोदी जो है मारा गया था और लोधी वंश की समाप्ति हो गई थी। जल्दी से बताइए, दो क्वेश्चन थी तीस आपने पढ़े हैं, कितने क्वेश्चन आपके राइट थे? अगर कोई बात नहीं, बीस क्वेश्चन भी आपके सही होते हैं तो आपकी तैयारी अच्छी चली हुई है। अगर परार आप ओल्ड स्टूडेंट हो तो आपके लिए टारगेट रहेगा थर्टी में थर्टी। बाकी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है वीडियो आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर भी करना है। चलिए मिलते हैं एक और शानदार वीडियो में, तब तक के लिए अपना क्या रखिए, अपने घर वालों का क्या रखिए। जय हिंद, जय भारत।